जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। तो दोस्तों यहाँ पर एन आई एस डी और अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए एक बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है और क्या है कुछ अपडेट इस वीडियो में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख पा रहे होंगे, कुछ दिन पहले मैंने एक अपडेट दिखाई थी जो कि प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह के द्वारा लेटर जारी किया गया था और उस लेटर में चर्चा किया गया था कि जिसका भी 50 परसेंट हो गया है उसको जो है रीजनल सेंटर को जो है जारी किया गया था और ये जो है बिहार से अपडेट निकल के आया है। तो यहाँ पर जो है दो अपडेट के बारे में बात करेंगे। पहले इस अपडेट के बा, बारे में यहाँ पर बात करेंगे जो कि 50 परसेंट को को लेकर एक अपडेट है और और एक अपडेट यहाँ पर बात करेंगे जो यहाँ पर एक लेटर जारी हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी जहानाबाद जो कि अप्रशिक्षित शिक्षक से संबंधित है और डॉक्टर रंजीत कुमार जो कि प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने लेटर जारी किया गया, उस लेटर के भी बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले इस इस खबर को यहाँ पर देखेंगे और ये जो खबर निकल कर आई है ये हिंदुस्तान डॉट कॉम के माध्यम से अपडेट आई है और मैं लगातार आप लोग के बीच जो है अपडेट दे रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बिहार में इन टीचरों की नौकरी जाने का खतरा बरकरार है और यहाँ पर दोस्तों देखेंगे लिखा हुआ है इंटर में 50 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त एवं ट्रेनिंग नहीं लेने वाले शिक्षकों की नौकरी पर तलवार लटक रही है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे जो है ऐसे खामियाँ हैं और यहाँ पर थोड़ी सी एन में भी प्रॉब्लम है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आए दिन जो है शिक्षकों को भी काफ़ी ज़्यादा जो है तकलीफ़ें उठाने पड़ रही है। नीचे में आप comment कर सकते हैं कि आपको किस तरह का तकलीफ़ हो रहा है, ताकि दोस्तों मैं जो है आपके comment के अनुसार जो है वीडियो ला पाऊँ। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इंटर में 50 प्रतिशत अंक फिफ्टी प्रतिशत से कम अंक प्राप्त तथा ट्रेनिंग नहीं लेने वाले शिक्षकों की नौकरी पर तलवार लटक रही है। आरटीआई के तहत केंद्र सरकार का निर्देश है कि 1 अप्रैल 2019 से किसी भी अपरिचित शिक्षकों की सेवा जो है नहीं रखना है और उसी को लेकर जो है ये लेटर भी है जो मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। ये लेटर भी उसी को लेकर है, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो है अपरिचित शिक्षकों के लिए ही लेटर जो है जारी किया गया है, जो कि जहानाबाद से ये अपडेट आ रहा है। तो दोनों लेटर के बारे में चर्चा करेंगे, साथ में प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा जो लेटर जारी किया गया उस लेटर को भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देखेंगे बिहार में ऐसे अपरिचित शिक्षक बड़ी संख्या में हैं और जिन्होंने जिस शिक्षकों ने एन से डी का कोर्स पूरा कर लिया है, यानी पूरा कोर्स तो दोस्तों पूरा हो गया है। जैसा कि आप लोग को पता है कि 2017 में ये कोर्स जो है एन को दिया गया था।
यहाँ पर कहना है आगे में कि एन के माध्यम से प्लस टू की परीक्षा में अपना अंक प्रतिशत बेहतर करने को अभी तक प्रमाण पत्र नहीं मिला है। यानी बहुत सारा टीचर ने जो है N I S D तो पूरा हो गया है, लेकिन 50 परसेंट रहने के कारण और बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम जो यहाँ पर शिक्षक यहाँ पर एनसी को लेकर अगर दोस्तों बात करें तो पूरे जो तेरह लाख का प्रशिक्षण किया गया है एनएस के माध्यम से डीएलईडी, उसमें जो है दो लाख ऐसे टीचर हैं जो कि एनसी से अभी भी जो है प्रॉब्लम में है और कहीं ना कहीं वो जो है इम्प्रूवमेंट कर भी लिए हैं तो उसका जो है सर्टिफिकेट नहीं आ पाया है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो बिहार से ही अपडेट निकल के आ रहा है, इसमें लिखा है कि एनआईएस के माध्यम से प्लस टू की परीक्षा में अपना अंक प्रतिशत बेहतर करने वालों अभी तक जो है प्रमाण पत्र नहीं मिला है। एनआईएस से प्लस टू फिफ्टी प्रतिशत या उससे अधिक अंक पा चुके डीएलईडी वाले शिक्षक की नौकरी पर खतरा जो है बरकरार है। और यहाँ पर आप देखेंगे ये जो लेटर मैंने अभी दिखाया, ये अप्रशिक्षित शिक्षकों को जो है सेवा संबंधी ही है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सेवा संबंधित ही ये है। जैसा कि आपको पता है कि 31 मार्च 2019 तक जो है इसे हर हाल में पूरा करना था। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे जिसका 50 प्रतिशत प्लस टू में या उससे अधिक डीएलईडी वाले शिक्षक नौकरी का खतरा बरकरार है। इन शिक्षकों के आवेद आवेदन पर गंभीरता दिखाते हुए जो है प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोग को अपडेट बताया था कि प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार ने जो है क्षेत्रीय कार्यालय जो है यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ओपन स्कूलिंग के जो क्षेत्रीय कार्यालय है वहाँ के निदेशक को जो है एक पत्र लिखा है और यहाँ पर देख सकते हैं। डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने प्राथमिक शिक्षा विभाग के जो प्राथमिक डायरेक्टर हैं उसने जो है राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान के क्षेत्रीय निदेशक बिहार पटना के क्षेत्रीय निदेशक पत्र भेजा है। तो दोस्तों इस तरह का जो है आप अपने भी राज्य में इस तरह का जो है करा सकते हैं, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार के शिक्षा विभाग के जो निदेशक ने यहाँ पर एक प्राइमरी डायरेक्टर ने जो है अपने रीजनल सेंटर में जो है, यानी वहाँ के जो पटना के रीजनल सेंटर है वहाँ जो है पत्र जारी कराया है और जितने भी शिक्षकों का जो है इम्प्रूवमेंट हो गया है उसका प्रमाण पत्र जैसा कि आप लोग को पता है रोका हुआ है, लिंक भी बंद है। और दोस्तों इस तरह का जो है आपने भी जो जहाँ पर आपका शिक्षा विभाग है वहाँ से आप जो इस तरह का पत्र जारी करा सकते हैं ताकि आपको भी जल्द से जल्द जो आपका पत्र रुका हुआ है उसे आपका मिल पाए। जैसे झारखंड का जैसे बहुत सारा टीचर का comment आता है, जैसे आसाम का आता है, कोलकाता का आता है। तो दोस्तों जो है आपने शिक्षा विभाग से इस तरह का पत्र जो है जारी कराए, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, उस तरह का पत्र जारी करा। यहाँ पर देख सकते हैं कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान के क्षेत्रीय निदेशक को पत्र भेजा है। शिक्षा विभाग ने राज्य योजना मद में नौ सौ सैंतालीस नौ श्रेणी प्राथमिक विद्यालय में भवन निर्माण, हर स्कूल की दो शौचालय, एक चापाकल निर्माण में इतना करोड़ स्वीकृत दी है। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे और इस लेटर के बारे में भी बात करेंगे और वीडियो अगर लंबी नहीं होती है तो उस लेटर के भी बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि जहानाबाद कार्यालय शिक्षा विभाग की तरफ से जारी किया गया है लेटर जो जारी किया गया है वो छः तारीख के डेट में देख सकते हैं जारी किया गया है। और इसमें कहा गया प्रेषक जिला शिक्षा पदाधिकारी जहानाबाद, सेवा में सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी जहानाबाद। विषय में देख सकते हैं राज्य के सरकारी विद्यालय में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को नियोजन समाप्ति के संबंध में यहाँ पर देख सकते हैं। और प्रसंग देख सकते हैं कार्यालय दिया गया पत्रांक इतना, दिनांक इतना, महाशय उपयुक्त विषय प्रशासनिक पत्र संदर्भ करे। उक्त पत्र के द्वारा पंचायती राज संस्थान नगर निकाय संस्थान अंतर्गत कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को सेवा मुक्त करने हेतु आप सभी को जो है निर्देशित किया गया है, किंतु उक्त निर्देश के बाद बावजूद आप सभी के द्वारा इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस बाद कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को सेवा कराने संबंधी कोई कार्रवाई नहीं किया जाना आपकी जो है स्वच्छ आचार्यता एवं उच्च अधिकारी के आदेश की अवहेलना करने का घोतक है। पुनः आप सभी को अंतिम रूप से निर्देश दिया जाता है कि इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस के बाद कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को चिन्हित कर संबंधित नियोजन इकाई से उन्हें एक पक्ष के अंदर सेवा मुक्त कराने का कार्रवाई सुनिश्चित करें, अन्यथा आपके विरोध आरोप पत्र गठित कर कार्रवाई हेतु समक्ष प्राधिना प्राधिकार को भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो छः तारीख को ये लेटर जो है जहानाबाद के तरफ से जारी होता है और जो शिक्षा निदेशक के द्वारा लेटर जारी हुआ है उस लेटर को भी देख लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये लेटर मैंने पिछले वीडियो में बताया था। तो यहाँ पर पाँच तारीख में ये लेटर जारी होता है और अभी जो मैंने वीडियो में बताया जहानाबाद के तरफ से जो लेटर जारी हुआ है वो छः तारीख के लेटर में जारी होता है। यहाँ पर देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने जो है क्षेत्रीय निदेशक राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान को जो है इसमें लिखा गया है। और इसमें यही बातें लिखा गया है कि जो भी डीएलएडी यानी एनआईएस के माध्यम से डीएलएडी किया है, चाहे वो सरकारी हो या गैर सरकारी हो, और वो जो है एक मार्च, एक अप्रैल 2019 के बाद किसी भी सेवा में आप नहीं रख सकते हैं। उसी को लेकर जो है जिसका भी 50 परसेंट हो गया है प्लस टू में और इम्प्रूवमेंट कर लिया है, उसको जो है यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है, इस थोड़े से मैं यहाँ पढ़ देता हूँ कि संदर्भ में दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस के पश्चात राज्य के सरकारी विद्यालय में आपसी शिक्षकों सेवा हेतु जो ये ये पत्र जैसा मैंने अभी बताया द्वारा निर्देश निर्गत जिला स्तर पर संबंधित शिक्षकों की सेवा समाप्ति दिशा की गई है कार्रवाई। आगे कहना शिक्षकों द्वारा आवेदन विभाग उपलब्ध कराया और प्राप्त आवेदन ज्ञात हुआ है कि वैसे शिक्षक जिसमें देख सकते हैं जिसका जो है एनआईएस के माध्यम से पुनः प्लस टू परीक्षा में शामिल होकर 50 या उससे अधिक पूरा कर लिया है, उनका प्रमाण पत्र एनआईएस द्वारा निर्गत नहीं किया जा रहा है। अतः अनुरोध है कि ऐसे अभ्यर्थी जिनका एनआईएस द्वारा प्रशिक्षण पूर्ण हो गया है तथा एनआईएस के माध्यम से यहाँ पर देख सकते हैं पुनः परीक्षा होकर 50 परसेंट या उससे अधिक अंक या निर्गत हुए संदर्भ में जो है यथाशीघ्र कार्रवाई किया जाए। ये जो है प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा लेटर जारी किया गया। और जो मैंने अभी जो बताया, ये जो आपको अपडेट यहाँ पर दिखाया दोस्तों, यहाँ पर उसी को लेकर ये अपडेट निकल के आया है। और ये देख सकते हैं ये अपडेट कब है, ये छः तारीख का ही अपडेट है। तो जो भी अपडेट आती है आप लोग के समक्ष लाने का प्रयास करता हूँ। तो इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, और आप किस रीजनल सेंटर से हैं आप comment करके भी बताना, ताकि दोस्तों आपके भी राज्य में इस तरह का अपडेट आए तो सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से मिल पाए। तो अपना ख्याल रखिए, जो भी अपडेट आएगा लगातार आप लोग को अपडेट दी जा रही है इस चैनल पर। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।